हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है फोटोशॉप के अंदर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ कैसे बनाते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप फोटोशॉप के अंदर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ कैसे बनाएंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर फोटोशॉप 7.0 यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई सा ही फोटोशॉप यूज़ कर रहे हो कोई इशू नहीं है, आप तरीका यही आपका सेम रहेगा, ठीक है। अगर आप भी चाहते हैं कि आप खुद से अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाएं, खुद से प्रिंट करें, तो आज मैं बताऊंगा आपको कुछ आसान सी टिप्स जिनके ज़रिए आप अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ खुद बना लेंगे और उन्हें खुद से प्रिंट कर सकते हैं या अपनी नज़दीकी शॉप पर जाकर भी उसे प्रिंट करवा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, फोटोशॉप में अपनी इमेज को ओपन करेंगे। इमेज को ओपन करने के लिए फाइल में जाएंगे। फाइल में जाने के बाद सेकंड वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं आप, ओपन, शॉर्टकट कमांड है कंट्रोल प्लस ओ। आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ओ प्रेस करेंगे तो भी ओपन हो जाएगा। तो मैं यहाँ से इसे ओपन करता हूँ। अब हमारी ये इमेज है, जहाँ भी आपने इमेज रखी हो आपने उस लोकेशन पे जाना है और अपनी इमेज को सिलेक्ट कर देना है और यहाँ से ओपन कर लेना है। हमारी इमेज फोटोशॉप में ओपन हो जाएगी। एक मिनट के लिए मैं इसको अभी कट कर देता हूँ यहाँ से। ये मेरा एक तरीका था। दूसरा तरीका, आप फोटोशॉप के अंदर कहीं पर भी अपने माउस से दो बार क्लिक करेंगे। देखिए, मैं अपने माउस से यहाँ पर दो बार क्लिक कर दूंगा कहीं भी, ये देखिए ओपन बॉक्स आ जाएगा। अब भी आप अपनी इमेज को यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर यही शॉर्टकट कमांड यूज़ करता हूँ। मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ अपनी इमेज को और ओपन कर लेता हूँ। ये जो मेरी इमेज है, मैं इसकी एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाकर आपको दिखाऊंगा एग्जाम्पल के लिए। आपकी कोई भी इमेज हो आप उसी तरीके से बना लेंगे। बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगा आपको। सबसे पहले हम अपनी इमेज को क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए हमें यहाँ पर अपने टूल बॉक्स में जाना है। ये हमारा टूल बॉक्स है। टूल बॉक्स में जाने के बाद हम सबसे पहले यहाँ से अपना क्रॉप टूल लेंगे। क्रॉप टूल ये रहा। अभी हमने सिलेक्ट किया हुआ है अपना मूव टूल, जिसकी शॉर्टकट कमांड बी है। अब हम अपना क्रॉप टूल ले लेते हैं। क्रॉप टूल की शॉर्टकट कमांड है, अपने कीबोर्ड से सी प्रेस करेंगे तो क्रॉप टूल सिलेक्ट हो जाएगा। तो चलिए अभी यहाँ पर हम क्रॉप टूल ले लेते हैं। क्रॉप टूल मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब हम अपनी इमेज को क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने से पहले हमें एक इमेज को साइज़ देना होता है जो हमारी पासपोर्ट फ़ोटो का साइज़ होगा, ठीक है। जिस भी इमेज को आप जिस साइज़ में बनाना चाहते हैं उसका एक अलग साइज़ होता है। तो अभी हम इसको पासपोर्ट साइज़ में बनाना चाहते हैं। आप देखिए यहाँ पर ऊपर विड्थ और हाइट, तो अभी आपको यहाँ पर डाल देना है 3.5, 3.5 अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे आप 3.5। उसके बाद आपको डाल देना है सी एम, सी एम यानी कि सेंटीमीटर। जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो हमारी है वो सेंटीमीटर में है, तो सी एम का मीनिंग सेंटीमीटर, सी एम 3.5 सी एम यानी सेंटीमीटर। अब अपने कीबोर्ड से टैब प्रेस करेंगे। टैब प्रेस करने के बाद इसकी हाइट हम डालेंगे 4.5।
फिर से हम सी एम डाल देते हैं, यानी कि 3.5 सेंटीमीटर 4.5 सेंटीमीटर, ये साइज होता है हमारा पासपोर्ट साइज फोटो के लिए। अब हम इसको एक रेजोल्यूशन देंगे। नेक्स्ट हमारा ऑप्शन है रेजोल्यूशन का। यहाँ पर मैंने 100 डाला हुआ है, तो आप यहाँ पर 300 ही डालिएगा। मैं आपको यही बोलूँगा कि आप 300 ही रखें, उससे प्रिंट क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। 300 यहाँ पर प्रेस मैं डाल देता हूँ, उसके बाद यहाँ से मैं एंटर कर देता हूँ। नेक्स्ट है हमारा पिक्सल इंच या सेंटीमीटर में, तो आपको यहाँ पर पिक्सल सेंटीमीटर नहीं करना है, पिक्सल इंच ही रहने देना है। पिक्सल इंच पे मैं कर देता हूँ, पहले ही था। अब हम अपनी इमेज को क्रॉप करेंगे। साइज हमने ले लिया है, अब आपको अपनी इमेज को क्रॉप करना है। देखिए इस तरह से आप अपनी इमेज को अपने क्रॉप टूल से सिलेक्ट करेंगे। जो हिस्सा हमें अपनी इमेज का जो है सिलेक्ट करना है उसकी पासपोर्ट साइज फोटो बनानी है। आप चाहें तो इसको यहाँ से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा दोस्तों, अपनी इमेज को बिल्कुल बराबर और बहुत अच्छे से दोनों साइड से बराबर रखें, जिससे हमारी इमेज जो है प्रिंट होने के बाद बहुत साफ़ सुथरी और एक अच्छी नज़र आए। ठीक है, अब जो मैंने है इसको क्रॉप कर लिया है। अब आप चाहे तो अपने कीबोर्ड से एंटर प्रेस कर सकते हैं या फिर अपने माउस से डबल क्लिक कर सकते हैं। मैं यहाँ से अपने माउस से डबल क्लिक करता हूँ। ये देखिए हमारी इमेज जो है क्रॉप हो गई है। बड़ा कर लेते हैं थोड़ा सा। ये रही हमारी इमेज जो हमने अभी क्रॉप की है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हम इसको ज़रा साइड में रख देते हैं। ये अब हमें एक पेज लेना है। पेज किस लिए, जिस पर हम अपनी इस इमेज को सेट करेंगे प्रिंट के लिए। तो आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एन करेंगे तो भी आप एक न्यू पेज ले सकते हैं, या फिर आप अपनी फाइल में जाएं और फर्स्ट ऑप्शन है न्यू, इस पर क्लिक करें। अब आप एक साइज लेंगे। साइज लेने के लिए आप यहाँ पर देखिए एक साइज जो होता है हमारे जो नॉर्मल प्रिंट से जो साइज निकलता है वो ए फोर प्रिंट होता है, आप जानते भी हैं। तो यहाँ से हम ए फोर साइज ले लेते हैं। ये मैंने ए फोर यहाँ से सिलेक्ट कर लिया है, आप ऐसे ही करिएगा। अब ओके करता हूँ, न्यू पेज आ गया है। ठीक है, अब हम इस इमेज को इस अपने न्यू पेज पर लेके आएंगे। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, मूव टूल ले लेना है। अभी हमारा क्रॉप जो है क्रॉप टूल सिलेक्ट है, ये देखिए क्रॉप टूल आप देख रहे हैं। तो मूव टूल लेंगे, टूल बॉक्स में जाएंगे, यहाँ से मूव टूल सिलेक्ट करेंगे और अब हम इस इमेज को न्यू पेज पे लेके आएंगे। इस इमेज को क्लिक करें इस तरह से और इस तरह से ड्रैग करके देखिए यहाँ लेके आए। अभी क्या हुआ, हमारी इमेज सिलेक्ट नहीं हुई है, वो इस कारण, ये देखिए अभी जो हमारा माउस है एक खाली सिंगल आइकन दिख रहा है हमारे माउस का, इसका मतलब हमारी इमेज जो है सिलेक्ट नहीं हुई है। हम दोबारा से करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और देखिए अब हमारी इमेज सिलेक्ट हो गई है। अब हमारा माउस का आइकन भी दिख रहा है, उसके नीचे एक छोटा बॉक्स और फिर एक प्लस का आइकन दिख रहा है। और देखिए पेज के चारों तरफ एक आउटलाइन आ रही है ब्लैक कलर की, इसका मतलब हमारी इमेज जो है हमारे माउस के साथ सिलेक्ट हुई पड़ी है मूव टूल के साथ। अब हम इसे यहाँ पे लाके ड्रैग करके यहाँ छोड़ देंगे, ये हमारी इमेज आ गई। बस इसका काम हमारा ख़त्म हो चुका है। अब हम इसको बड़ा कर लेते हैं।
अब थोड़ा सा पेज को बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से साफ से दिखाई दे, ठीक है। ये हमारी इमेज है। अब हम इस इमेज को एक आउटलाइन देंगे। पासपोर्ट साइज फोटो के चारों तरफ एक आउटलाइन होती है ब्लैक कलर की, तो हम इसे एक आउटलाइन देंगे। तो आपको यहाँ पर एडिट में जाना है। एडिट में जाने के बाद आप यहाँ पर स्ट्रोक में जाएंगे। स्ट्रोक में जाने के बाद ये देखिए यहाँ से एक आउटलाइन दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप फाइव ही रहने दें, मेरा यहाँ फाइव पहले से डाला हुआ है मैंने, और यहाँ पर सेंटर कर दें। अगर ये इनसाइड हो या आउटसाइड हो तो इसमें आप सेंटर डाल दें और यहाँ से ओके कर दें। देखिए आउटलाइन आ चुकी है। अब क्या करना है आपको, अब हमें इस इमेज की कॉपीज़ करके डुप्लीकेट्स कॉपी करके इस पर सेट करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले देख ऊपर से एक आप लाइन ले लीजिएगा ताकि हमारी इमेज उस लाइन के साथ बिल्कुल सीधी लगे। उसके लिए आपको ऊपर से एक लाइन लेनी है, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और बताता हूँ, अभी इसको हटाता हूँ यहाँ से। ये हमारा रूलर होता है, आप ऊपर देख रहे हैं और यहाँ लेफ्ट साइड में देख रहे हैं, राइट साइड में ये नहीं आएगा, ठीक है। तो ये हमारा रूलर होता है। रूलर अगर आपके पेज जो है फोटोशॉप में नहीं आ रहा हो तो आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आर प्रेस करिएगा। ये देखिए अभी हाइड हो गया। अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस आर प्रेस करेंगे तो ये आ जाएगा। अब हम इसे अभी ज़रा इमेज को साइड में रखता हूँ, एक लाइन देंगे। ये देखिए हमने एक लाइन डाल दी है यहाँ पर, और एक लाइन हम इधर से लेफ्ट साइड से भी ले आते हैं ताकि हमारी बिल्कुल सीध में हमारी जो है इमेज लगे। अब ये देखिए अब हमारी इमेज क्या होगा, अब मैं इसको लेके आऊँगा तो इसके साथ बिल्कुल टच हो जाएगी, होगी टच। अब आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से अल्ट प्लस शिफ्ट प्रेस करके रखना है। मैंने अपने कीबोर्ड से अल्ट प्लस शिफ्ट को प्रेस किया, छोड़ना नहीं है आपको। अब हम इसकी डुप्लीकेट कॉपी बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से आप इसकी डुप्लीकेट कॉपी बनाएंगे। आप अल्ट और शिफ्ट को प्रेस करके रखें, छोड़े ना उसे, नहीं तो ये कॉपी डुप्लीकेट कॉपी इसकी नहीं बनेगी। अब देखिए जो हमारी इमेज है वो देखिए बिल्कुल सेट हो गई है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमारी एक इमेज थी उसकी हमने चार डुप्लीकेट कॉपी बनाई। अब हमारी पांच इमेज हो गई हैं पासपोर्ट साइज में। आपको जितनी लगानी है आप उतनी लगा के प्रिंट निकाल सकते हैं। मैं आपको पूरे पे लगा के दिखाऊंगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इन सभी की डुप्लीकेट कॉपी बना के इनको इसी तरह से नीचे की साइड लेके आना है। तो आपको क्या करना है, अगर आप ऐसे ही इनको नीचे लेके आएंगे अपने कीबोर्ड से अल्ट प्लस शिफ्ट प्रेस करके नीचे लाएंगे तो देखिए ये लास्ट वाली इमेज ही हमारी नीचे आएगी, बाकी के चार इमेज नीचे नहीं आएंगी। तो आपको क्या करना है, एक बार अंडू कर देता हूँ। आपको अपने कीबोर्ड से देखिए ये वाली इमेज जो है हमारी नीचे आ रही है, ये चार इमेज हमारी नीचे नहीं आ रही है। तो आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ई प्रेस करना है चार बार। चार बार क्यों करना है, आपको इन चार इमेजों को इसके साथ मर्ज करना है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर देखिए लेयर में जाएंगे और लेयर में आके देखिए ये जा मर्ज डाउन, ये रहा कंट्रोल ई, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो आपने कीबोर्ड से अपने चार बार करना है, पांच बार नहीं कहिएगा। अगर आप पांच बार करेंगे तो क्या होगा, ये जो ऊपर का हिस्सा देख रहे हैं आप, ये वाइट वाला, ये भी इसके साथ जो है ग्रुप मर्ज हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा और वो भी नीचे आएगा और हमें यहाँ पर स्पेस ज़्यादा लगाना पड़ेगा, जिससे हमारी इमेज इस पेज पर जो है पूरी नहीं आएंगी, सेट नहीं आएंगी। तो मैं चार बार अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ई प्रेस करूँगा इन चारों इमेज को इसके साथ मर्ज करने के लिए। तो आप यहाँ देखिएगा ऊपर टाइटल बार है ये हमारा, देखिए वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब क्या हुआ, ये हमारी सारी इमेज मर्ज हो चुकी हैं। अब हम इनकी कॉपी बनाएंगे। फिर से अपने कीबोर्ड से अल्ट प्लस शिफ्ट प्रेस किया मैंने। अब हम इसको नीचे लेके आएंगे। ये देखिए अब हमारी इमेज सारी की सारी एक साथ आ रही हैं, ठीक है। मार्जिन भी देखो रख के चल रहा हूँ मैं इमेज के लिए, कटिंग के लिए, ये काफ़ी होगा, अभी बड़ा करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। कोई भी आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा, उसका मैं आंसर आपको ज़रूर दूंगा किसी भी तरह का, ठीक है। ये देखिए अब हमारी इमेज जो है बिल्कुल सेट हो गई है। देखिए इस तरह से आप भी अपनी इमेज को देखिए फोटोशॉप में अपनी पासपोर्ट साइज फोटो बना सकते हैं। देखिए अब आप इनको, ये जो लाइन लगाई थी आप इनको हटा सकते हैं। ये देखिए मैंने ये लाइन हटा दी। देखा दोस्तों, इस तरह से आप खुद की अपनी पासपोर्ट साइज इमेज फ़ोटो अपनी फोटोशॉप में बना सकते हैं। कोई भी फोटोशॉप यूज़ कर रहे हो आप, कोई इशू नहीं है। अब आप क्या होगा, इनका आप प्रिंट भी निकाल सकते हैं। प्रिंट निकालने के लिए आपको यहाँ पर फाइल में जाना है और ये देखिए हमारी प्रिंट, ठीक है, आप इसकी यहाँ से प्रिंट दे सकते हैं। आप यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ से आप प्रिंट दे सकते हैं। मैं अभी यहाँ से प्रिंट नहीं करूँगा। दूसरा, अगर आप चाहें तो इसकी एक पीएचडी फाइल बना के रख सकते हैं, एक जेपीजी फाइल भी बना के रख सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है, आप किसी नज़दीकी शॉप पर इसका प्रिंट निकलवाना चाहते हैं तो आप इसकी एक जेपीजी फाइल बनवा, बना सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर फाइल में जाना है। फाइल में जाने के बाद यहाँ पर आपको इसको सेव करना है। कंट्रोल प्लस एस करेंगे तो भी सेव का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं यहाँ से इसको सेव करता हूँ। सेव करने के बाद मैं डेस्कटॉप पर रखता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जो नीचे देख रहे हैं आप फॉर्मेट, तो अभी यहाँ पर इसने सिलेक्ट किया हुआ है Photoshop P H D P D P D D. तो मैं यहाँ से जेपीजी सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये रहा मेरा जेपीजी। अब मैं यहाँ पर एक इसको नेम भी दे देता हूँ, इमेज, ठीक है। मैंने इमेज नाम डाल दिया। मैं एग्जांपल के लिए बना रहा हूँ, आप जो आपको ठीक लगे वो आप वैसे बना लीजिएगा। अब मैं इसको यहाँ से सेव करता हूँ। सेव कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर ये आपसे पूछेगा जेपीजी ऑप्शन। जेपीजी ऑप्शन आपको कितना रखना है, ये हमसे क्वालिटी पूछ रहा है, आपको कितना रखना है, लो रखनी है या हाई रखनी है। तो मैं यहाँ पर आपको कहूँगा यहाँ से आप मैक्सिमम ही रखें, ठीक है। इसको लो या मीडियम हाई ना रखें, मैक्सिमम। बहुत अच्छा प्रिंट आएगा। अब मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ ओके। अभी हमारी जेपीजी बन चुकी है। अच्छा, इस चीज़ का बिल्कुल वो ना रखें, ये आपका प्रिंट बिल्कुल ओके आएगा। आपको लग रहा होगा इस साइड से थोड़ा ज़्यादा है, इससे कम, ऐसा कोई इशू नहीं है। जब प्रिंट निकालेंगे बिल्कुल परफेक्ट आएगा, अच्छे से कटिंग कर पाएंगे। तो चलिए जेपीजी चेक कर लेते हैं। इसको मिनिमाइज़ करता हूँ यहाँ से। अब मैं ये रही हमारी इमेज जेपीजी बनाई थी, अब इसको ओपन करता हूँ। देखिए ये रही हमारी पासपोर्ट साइज फ़ोटोज़। देखिए कितनी साफ़ सुथरी आ रही हैं, देख रहे हैं आप। और देखिए मार्जिन भी बिल्कुल बराबर है, कोई दिक्कत नहीं है, आप अच्छे से कटिंग कर पाएंगे। देखिए अब वो आउटलाइन भी आपको बराबर दिख रही होगी। आपको ऐसा लग रहा था वहाँ पर जब छोटी स्क्रीन थी तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि नहीं यार आउटलाइन तो आ नहीं रही है, देखो बराबर आई है। अब आप इनकी यहाँ से बीच में से कटिंग करके अपनी पासपोर्ट साइज फोटोज़ बना सकते हैं। देखा दोस्तों, बहुत सा आसान सा तरीका, जिनको फोटोशॉप चलाना नहीं आता वो भी बना सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद।